जय हिंद फ्रेंड, Job Search channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हेडक्वार्टर रिक्रूटिंग जोन अंबाला में ग्रुप सी की भर्ती जो आउट की गई थी 2023 में, उसके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। उसकी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं। स्क्रीन पे आप ये Notification देख सकते हैं। इस वैकेंसीज के बारे में जब आउट की गई थी तो वीडियो के माध्यम से और टेलीग्राम के माध्यम से आप सभी कैंडिडेट को बताया गया था। जिस कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप किया है उस कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आने स्टार्ट हो चुके हैं। हेडक्वार्टर रिक्रूटिंग जोन अंबाला की ये वैकेंसीज है। अंबाला में पहले भी आपकी बहुत बड़ी भर्ती आ चुकी हैं, दो या तीन बार वैकेंसीज पहले भी निकल चुकी हैं और ये आपकी रिक्रूटिंग जोन में अलग से वैकेंसीज जारी की गई थी। इस वैकेंसीज को वो जो पहले वैकेंसीज आई थी अंबाला की उससे सम्मिलित न करें, ये वैकेंसीज अलग थी, वो सब एरिया की वैकेंसी थी, ये आपकी रिक्रूटिंग जोन की वैकेंसीज है। इसमें आपकी मल्टीटास्किंग स्टाफ की वैकेंसी थी जिसमें जनरल की दो पोस्ट थी, एक एससी की एक ओबीसी की पोस्ट थी। टोटल चार पोस्ट पे ये वैकेंसी जारी की गई थी जिसके एडमिट कार्ड जारी हुए हैं। अब इसमें आप स्किल टेस्ट एंड आपका रिटन टेस्ट की जानकारी चेक करें तो आपका पहले रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद में स्किल टेस्ट आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। स्किल टेस्ट में यहाँ पे साफ आप देख सकते हैं फिजिकली रूप से बिल्कुल आप कंफर्टेबल होने चाहिए, मतलब फिजिकली वर्क आपका कोई भी हार्ड वर्क भी आपसे करवाया जा सकता है। तो आप जैसे वजन उठाकर किसी भी गाड़ी में लोड लोडिंग करना, अनलोडिंग करना, ये सभी काम भी आपके स्किल टेस्ट में कंडक्ट करवाया जा सकते हैं और साथ में ही रनिंग भी कंडक्ट करवाई जा सकती है। तो जो भी कैंडिडेट हैं फिजिकली रूप से बिल्कुल फिट आपके होने चाहिए। बाकी के सिलेबस यहाँ पे देख सकते हैं साफ दिया गया, दो घंटे का टाइमिंग मिलेगा, आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके रहेंगे और ऑब्जेक्टिव टाइप question paper आपका रहेगा और एक बटा चार माइनस मार्किंग यहाँ पे रखी गई है। यदि आप गलत उत्तर करते हैं तो चार क्वेश्चन का एक नंबर आपका कट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग पच्चीस नंबर की आपकी होगी, उसके बाद में न्यूमेरिकल आपके पच्चीस नंबर के होंगे और जनरल इंग्लिश आपके पचास नंबर की होगी और जनरल आंसर्स आपके पचास नंबर के होंगे। तो इस प्रकार से टोटल आपका डेढ़ सौ नंबर का पेपर रहेगा। ऐसे एक बहुत सारे question paper मेरे आपके टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध हैं, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। यदि टेलीग्राम ग्रुप आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है और पिन मैसेज में जाके आपने चेक नहीं किया तो चेक कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारी पीडीएफ आपको उपलब्ध करवाई गई हैं। जो भी कैंडिडेट हैं पर्सनल मैसेज न करें, वहाँ से आप आराम से चेक करें, आराम आपसे आपको मिल जाएगी, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड आप कर सकते हैं। यदि आपको previous question paper चाहिए तो वहाँ से आपको मिल जाएंगे। बाकी की आपको एडमिट कार्ड दिखा देता हूँ, जो कि एडमिट कार्ड जारी किया गया है।
इसमें ऊपर आप देख सकते हैं जो कि एड्रेस जिसमें headquarter recruiting zone Haryana, Punjab, UP and Chandigarh का आपका कंप्लीट यहाँ पे रिक्रूटिंग जोन है, जिसमें आपकी वैकेंसी जारी की गई थी। पंद्रह फरवरी को ही यहाँ पे सिग्नेचर किया हुआ है। जो भी कैंडिडेट हैं यहाँ के, जो कैंडिडेट हैं यूपी के रहने वाले हैं, उनका एडमिट कार्ड रिसीव्ड हुआ है। एमटीएस के पद के लिए इनका एमटी आज जो एडमिट कार्ड जारी किया गया है, देख सकते हैं उसमें आपका कंप्लीट यहाँ फोटो दिया गया है, यहाँ पे आपकी स्टैम्प दी गई है। दस मार्च को आपका एडमिट कार्ड के लिए जारी किया गया है। दस मार्च को एग्ज़ाम होगी, साढ़े सात बजे रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है। Army public school senior wing Ambala cantt में आपकी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट है, बड़ी मात्रा में कैंडिडेट को बुलाया गया है, इसलिए ही आपकी आर्मी पब्लिक स्कूल को चॉइस किया गया है। दस मार्च को आपकी एग्ज़ाम होगी, संडे के दिन, इसलिए आपकी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई गई है। काफ़ी बड़ी संख्या में हो सकता है कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, मतलब लगभग जो भी कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप किया है सभी का एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। एडमिट कार्ड यहाँ पे देख सकते हैं, साथ में ले जाना है। आधार कार्ड और टेंथ की मार्कशीट आपको ओरिजिनल साथ में लेकर जानी होगी। इसमें साफ आपको दिया गया है ब्लैक बॉल पेन आपको लेकर जाना है, क्योंकि आपकी OMR sheet base exam conduct होने वाली है, इसलिए ही ब्लैक बॉल पेन आपसे मांगा गया है। इसमें आपको कोई भी वाटर बॉटल और फूड के लिए आपका एग्जामिनेशन हॉल में अलाउड नहीं किया गया है। कैंडिडेट को यहाँ पे जो भी आपका दिया गया है कंप्लीट की आफ्टर गेट क्लोजिंग आपका साढ़े आठ बजे हो जाएगा, उससे पहले पहले आप इंटर हो जाएं, जो कि आपका आप देख सकते हैं दस मार्च को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जाएगी। मतलब एग्ज़ाम आपकी साढ़े दस के सम दस बजे के समथिंग कंडक्ट होगी या आपका नौ बजे से कंडक्ट होगी, मतलब साढ़े आठ बजे तक आपको एंट्री मिलने वाली है। साढ़े सात बजे से साढ़े आठ बजे तक आपको एंट्री रहेगी और जो भी सिलेबस दिया गया है उसी के अनुसार क्वेश्चन पेपर आएगा। दसवीं बेस का आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा, ज़्यादा आपको हार्ड पेपर इसमें नहीं रखा जाएगा। जो भी आपके लूसेंट से जीके पढ़ सकते हैं नॉर्मल, उसी से क्वेश्चन आपके नॉर्मली आते हैं। करंट जीके ज़्यादा आता है। जो भी आपके पुराने क्वेश्चन है वो बहुत कम आपके आते हैं। साइंस के क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा दिए जाते हैं, तो साइंस के क्वेश्चन भी आप तैयार कर सकते हैं। जनरल साइंस के क्वेश्चन जो भी हैं, यहाँ पे स्टैम्प देख सकते हैं। यहाँ पे आपकी जो सिग्नेचर जो आपका किया हुआ है लेफ्टिनेंट कर्नल जो भी रिक्रूटिंग जोन के, तो जो भी कैंडिडेट हैं आप कंप्लीट ये जो भी आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं तो आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। आपके पास अभी टाइम है। जो भी कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आए एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। अभी फ़िलहाल इन कैंडिडेट के कितने मार्क्स हैं ये पता नहीं चल पाया है। जो भी कैंडिडेट आता है जिसका एडमिट कार्ड आ चुका है, कितने आपके मार्क्स हैं टेंथ में, उसके हिसाब से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, जिससे पता चल सके कितने परसेंटेज वाले कैंडिडेट के एडमिट कार्ड जारी किए गए हैं।